कुछ अजीव सा केमिकाल बंट के बारे में डिसकास करेगी आज तक हम जो भी बंट के बारे में डिसकास कर रहे थे with respect to semester third students मैं बोल रहा हूँ ये आज के जमाने में अजीब होके नहीं रहा है लेकिन semester third students के लिए अजीब सा chemical bond है anyway my dear friends जो भी chemical bonds आज तक हम discussion कर चुके हैं वो है two center to electron bond right यानि अगर मैं hydrogen molecule के बारे में discussion करूँगा तो इस hydrogen molecule में दो hydrogen atom के बीच में दो electron सेयार हुआ है इसको एक center और इसको एक center बोलेंगे तो ये two center बनता है उनके बीच में दो electron है तो ये जो bond बन रहा है दो hydrogen के बीच में ये जो bond बन रहा है इसको हम बोलते हैं two center to electron bond क्या बोलते हैं two center to electron bond लेकिन आज जो हम discussion करने जा रहे हैं जो हम हमारे लिए है क्या रहे B2H6 यानि डाइबोरेन इसका methods of preparation आप लोगों के लिए कुछ भी difficult नहीं रहेगा और B2H6 के लिए हमारे structure determine करना है इसका structure को discussion करेंगे आज और B2H6 जो है डाइबोरेन वो two center to electron bond के जैसा नहीं है ये एक कुछ difference है वो है three center three electron bond three center three electron bond कैसे होता है क्या है इसका hybridization कैसे hybrid orbital form होता है details हम discussion करेंगे ये एक long question important long question BAC students के लिए तो चलिए structure determine करते है structure discussion करते है okay so first of all B2H6 यानि इधार बोरन central atom है बोरन दो central two central atoms कितना central atoms है दो central atoms यानि two B atoms यानि दो ही जो बोरन atoms है दो central atom इधार है और इसके चारों और जो surrounding atoms होंगे वो hydrogen है तो जिसका hybridization होता है हमको पता है एक molecule में किसका hybridization होता है एक molecule का जो central atom होता है उसका hybridization होता है तो यानि ये जो 5 है इसको हम लिखेंगे इसका ground state का electronic configuration ground state का मतलब होता है जिधर जो electron रहना चाहिए अगर वेसे ही है तो उसको हम लिखते हैं ground state 2PY0 and 2PZ0 तो ये वनता है हमारे लिए ground state electronic configuration अगर जब hydrogen boron के साथ bond करने के लिए आ जाते हैं तो वो जो central atom boron में जो electron जीधर होना चाहिए था उनमें repulsion के कारण excitation होना शुरू हो जाता है इसलिए ground state से अभी हम लिखेंगे excited state हमको ये समझना है जब hydrogen bond करने के लिए boron के साथ आते हैं तब excitation होता है इसलिए ही अब हमको इसका excited state लिखना है ये जो 2S orbital में दो electron था उनमें से एक electron इधर 2PY को excite हो जाएगा 2PX1, 2PY1, 2PZ0 ये होता है हमारे लिए excited state hybridization हम first year से discussion कर चुके हैं ये हमारे लिए बाग बड़ी बात नहीं भालेंस सेल में जो एक S orbital के साथ अभी 3 orbital मिलके SP3 hybridization देंगे SP3 hybridization में जितना orbital मिलके hybridization कर रहे हैं यानि एक S के साथ 3P यानि 4 orbitals मिल रहे हैं SP3 hybridization के लिए तो चार hybrid orbital हमको मिलेगा यानि हम लिखेंगे 4 SP3 hybrid orbitals hybrid orbitals hybrid orbitals यानि 4 hybrid orbitals हमको मिल रहे है SP3 hybrid orbital और उन में से कितना यानि यानि वे से कितना यह है 1st hybrid orbital 2nd 3rd और यह है 4th ओके एसे करके हमारे पास 4 SP3 hybrid orbitals है हर एक hybrid orbital के पास एक एक electron जो 4th hybrid orbital है वो empty रहे जाता है empty hybrid orbital तो इसके साथ हमारा कुछ नया discussion करना है यह empty orbital सी भिलियन के तरह काम करेगा कैसे एक नया bond बनाने के लिए anyway तो मैं मैं interest के लिए बता देता हूं कि यह जो B2H6 का 3 center 2 electron bond है कभी-कभी इसको हम बोलते हैं banana bond क्या बोलते हैं banana bond यानि केला के bond यानि केला का bond केला जैसा दिख रहा होगा वो bond इसलिए banana bond इसको बोलते हैं तो जो भी हो हम एक बोरन का आटम के लिए लिख रहे हैं लेकिन दो ही बोरन का आटम सेम ही हाल होता है यानि वही ground state and excited state वही चार hybrid orbital जिनमें से एक रह जाता है empty तो इसका structure कैसे discussion करेंगे माइडियर फ्रेंड्स यह सपोज यह एक बोरन आटम से चार hybrid orbitals होगा शेंटर में तो यह एक tetrahydral structure देगा हर एक बोरन आटम के पास एक tetrahydral structure क्या होगा फर्म हो जाएगा यानि एक तो बोरन आटम इसपी 3 hybrid orbital इधर से और एक एसपी 3 hybrid orbital इस डिरेक्शन में ठीक है फिर एक एसपी 3 hybrid orbital इस डिरेक्शन में एक एक SP3 hybrid orbital इस डिरेक्शन में, जैसे टेट्राइडरल स्ट्रक्चर हम हाइविर्डाइशन में डिसकेशन किये थे, एसे, and, and, हर एक SP3 hybrid orbital के पास एक, एक electron है, बस खली, finally, ये जो है, फोर्त, जो SP3 hybrid orbital था, इसको छोड़के, हम बोल रहे थे, कि चार नंबर का जो hybrid orbital है, उसके प इलेक्ट्रम है नहीं, उसके पास, इलेक्ट्रम है नहीं, तो ये, empty hybrid orbital है, ठीक उसी तरह, और, एक जो बोरॉन आतम होगा, इस बोरॉन आतम के पास घी, वैसे, वैसे, चार हाइबृड अर्बिताल होँगे, जिन में से, जिन में से, तीन हाइबृड अर्बिताल के पास, एक एक electron एण फॉर्थ के पास फूर्थ के पास electron नहीं रहेखा इसका विवैश चार नंबर का जो हाईब्रोड डिटताल है यह इसका SP3 hybrid orbital किसका लेफ साइड बोरोन का ये एक बोरोन आटम है ये एक बोरोन आटम है ठीक है अब ही B2H6 यानि 6 कुल मिला के hydrogen है उनमें से 4 hydrogen atom A से आएंगे ये एक hydrogen atom है खुद का electron लेके आएगा इधर ये है SP3 hybrid orbital ये है S orbital सो इधर जो bond हो रहा है head-on overlap हो रहा है यानि sigma 1 किस-किस orbital का head-on overlap हो रहा है एक SP3 hybrid orbital और एक S orbital का head-on overlap हो रहा है इसको लिखेंगे SP3S sigma 1 सेमी हाल इधर दूसरा hydrogen atom के साथ हो रहा है ये भी वही SP3S sigma 1 ठीक इसी तरह जो right side बोरन का है हम बोले थे इधर तीन hydrogen atom जैसे जैसे मैं electron दे रहा हूँ careful इसको देखना है इधर एक hydrogen atom आएगा वो भी एक electron लेके आएगा ठीक इसी तरह इधर भी एक hydrogen atom आएगा एक electron लेके आएगा लेकिन ये अभी ना अभी जो ये बोरन atom ये जो बोरन आटम ये जो बोरन आटम दो बोरन आटम और ये जो चार hydrogen atom हो रहे हैं ये एक ही plane में है यानि अगर मैं बोलूंगा कि ये है मेरे लिए एक book तो इधर एक एक बोरन आटम रहेगा, इधर एक बोरन आटम रहेगा, ये जो प्लेन बन रहा है, इस प्लेन में ही दो बोरन आटम और चार हाइड्रोजन आटम एक ही प्लेन में रहते हैं, तो पांच और छोई हाइड्रोजन किदर रहता हैं, किदर रहते हैं, पांच नमबर का हाइड्रो कैसे आगे बढ़ेंगे और दिखेंगे अभी ये जो बोरन आटम बन रहे हैं इधर हम क्या करेंगे एक 1,2,3,4 हाइडरोजन के बाद और भी 2 हाइडरोजन बचे हुए हैं वो हाइडरोजन ऐसे आके एक ही एस अर्बिटाल अभी 2 SP3 हाइडरीड अर्बिटाल को एंगल्फ क कर रहा है एक ही साथ तीन हाइडरीड अर्बिटाल ओबरलाप कर रहे हैं आज तक हम डिसकासन कर चुके हैं अब तक के लिए हमारे क्या आइडिया था एक आटम का एक अर्बिटाल दूसरा आटम का दूसरा अर्बिटाल के साथ ओबरलाप हो रहा था इसलिए two center two electron bond हो रहा उसमें three center मतलब यह है बोरन यह है बोरन इधर एक आजाता है hydrogen hydrogen का इधर यह लेके आता है एक electron hydrogen के पास एक electron थीक उसी तरह लेकिन कैसे मैं रखा हूँ और्बिटाल को एक बोरन आटम का उस तरफ एक फिल्ड और्बिटाल ले लिया तो दूसरा बोरन आटम का जो उस nitrogen को रखना है ठीक इसके तरफ तो उसको empty रखना है अगर और यह पास्याली फील्ड है इसको empty रखना है हम बोल रहे हैं एक दो तीन बोरन हाइडरजन बोरन यानि यह बोरन होता है किसके बीच मेरे एक है बोरन दूसरा है हाइडरजन तिसरा है हाइडरजन तो इसके बीच में कैसे बोरन बन रहा है ऐसे बोरन बन रहा है इस बोरन के पास था एक हाइडरजन में एक लेक्टरन फि three-center two electron bond ठीक है यह है three-center two electron bond इसलिए इसको बोलते है three-center two electron bond ठीक है ठीक उसी तरह अगर इधर भी हम देखेंगे तो यह hydrogen था ठीक है इसका एक partially field sp3 hybrid orbital ला रहा है उसके opposite में इस बोराण आटम का, जो sp3 hybrid orbital लेना है, उसको empty रखना है, ठीक इसका opposite, इस boron atom का sp3 hybrid orbital को जैसे हम इन्हों आरेंज करते हैं, ठीक opposite इसको आरेंज करना है, नहीं तो हम नहीं कर पाएंगे, इस hydrogen भी एक electron लेके आता है, इधर भी देखो, यह है center 1, hydrogen है center 2, यह है center 3, यानि दूसरा एक इन्हों ऐसे करके बंड़ आता है, 3 center बनते हैं, इस boron का, इस boron atom का, जो sp3 hybrid orbital है, इसके पास electron नहीं है, यह जो boron atom है, इसके पास electron है, यह एक electron लेके आता है, और hydrogen, hydrogen एक electron लेके आता है, और boron के पास एक electron है, यह वाला और यह वाला, दो hydrogen मी लेंगे, तो, sorry, एक hydrogen, जिसके पास एक electron है, इस boron का, sp3 hybrid orbital में एक electron है, 3 center में इधर भी 2 electron सेयर हुआ है, जिसकों मोलते है, 3 center, 2 electron बन, राइट, तो यह यह बन जाता है, तो, B2H6 का structure, अभी मैं, अल्रेडी, इंटर्पिट कर चुका हूँ, क्या होता है, डाइबोरेन के structure में, यह जो एक boron, दूसरा boron atom, यह जो दो-दो-चार करके hydrogen, एक ही plane में रहते हैं, 5 नमबर का hydrogen, plane के उपर, और 6 नमबर का hydrogen, plane के नीचे, तो यह बनता है, हमारे लिए, structure of diveren, structure of diveren, इसको, अभी एक screen shot लेंगे, और फिल, आगे बढ़ेंगे, क्या evidence है, ठीके, My dear friends, यह जो bond है, इसको इसलिए, एसा दिख रहा है न, इसलिए इसको हम बोल रहे है, banana bond, क्या बोलना है रहे, banana bond, यह भी एक बनता है, banana bond, banana bond, यह जो दो hydrogen हमें ऐसे लिखते हैं, दो hydrogen इधर, और दो hydrogen इधर, ठीके, यह होता है, यह structure को ऐसे हम देखते हैं, this structure is equivalent to this structure, ठीके, तो, इसको screen shot लेंगे, और आखे बढ़ेंगे, यह, अभी, क्या करेंगे, क्या experimental evidence है, कि diveren में hydrogen bridge structure है यह न, यह bridge करता है, दो boron के atom के बीच, तो इसको बोलते हैं, hydrogen bridge structure, भी, एच्वी, okay, so, अभी चलेंगे, अभी कितर चलेंगे रहे, experimental evidences, experimental evidences, for hydrogen bridge structure, hydrogen bridge structure, hydrogen bridge structure, ठीक है, hydrogen bridge structure किसको बोलते हैं, हम बोल रहे हैं, इधर boron और यह boron atom, और ऐसे करके, दो boron atoms होते हैं, दो boron atom के साथ, जो चार hydrogen, यह एक ही plane में रहते हैं, पांच एंड छे नमबर का hydrogen, जो plane, यह जो दो boron atom, चार hydrogen atom, जो plane बनाते हैं, इसके उपर निच्चे करके रहे हैं, पांच छे, तो यह हम इसको बोलते हैं, hydrogen bridge structure, क्या बोलते हैं रहे, hydrogen bridge structure, जिसको बोलते हैं, हम two center, three center, three center, and two electron bond, यह जो रहता है, इसको बोलते हैं, hydrogen bridge structure, ठीक है, पहले तो, पहले तो, अगर यह molecule को, हम C2, B2H6 हम लिख रहे हैं न, डाइबरन का फर्मूला क्या है, डाइबरन का फर्मूला है, B2H6, अगर इसको C2H6 यानी, इथेन के तरह समझते हैं, अगर हम consider करेंगे, कि B2H6 में जो structure है, वो इथेन के साथ equivalent है, तो, इथेन का structure को देखके, consider करके, अगर B2H6 का bond को हम arrange करेंगे, उसका energy जितना आएगा, वो लगबग 3 kJ energy आएगा, 3 kJ energy आएगा, लेकिन अगर B2H6 को, ठीक वो ही hydrogen b-bridge structure को लेके, हम consider करेंगे, इसका energy molecule, ये करीब 12 kJ energy आता है, 12 kJ energy आता है, जिसका experimental value भी, वो ही कुछ 15 kJ पर energy आता है, ठीक है, तो जो डाइबोरेन होता है, डाइबोरेन का experimental energy जो है, वो 15 kJ energy है, लेकिन जब हम calculate करते हैं, theoretical उसका hydrogen b-bridge structure को consider करके, अगर calculate करेंगे, उसका energy 12 kJ energy होता है, जो 15 kJ energy का लगबग होता है, लेकिन अगर इसका structure C2H6 के equivalent करके calculate करेंगे, वो बस 3 kJ आता हैगा, इसलिए हम इसको hydrogen b-bridge structure को ही consider करेंगे, तो पहला है, when energy of B2H6 is calculated theoretically, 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 considering, considering hydrogen b-bridge structure, its energy, its energy resemblances, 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 resemblances with the experimental value, with the experimental value, first evidence है, second evidence क्या है, NMR spectroscopy, 3rd semester, यह आप लोगों को तब पढ़ाया नहीं गया है, अब तक 5th semester में होआएगा, NMR spectroscopy, NMR spectroscopy में होता क्या है, मैं just यह idea दूँगा, एक particular environment में hydrogen atoms के लिए A key signal आता है, अगर C2H6 के तरह B2H6 का structure भी होता है, यानि C2H6 में यह carbon में जो-जो hydrogen जिधर-जिधर है, उस side का carbon में भी, वो hydrogen बस उसी ही जागा में, उसी ही environment में होते हैं, इसलिए अगर मैं B2H6 में भी हर एक hydrogen का position एक ही तरह ले लूँ, तो हर एक hydrogen के लिए A की signal आना चाहिए, nuclear magnetic resonance spectroscopy में, लेकिन इधर क्या होता है, जब इस diveran के लिए हम NMR spectroscopy करते हैं, तो उधर हमको दो different type का hydrogen का signal हमको मिलता है, यानि एक terminal hydrogen, ये जो hydrogen है, इसको बोलते हैं terminal hydrogen, और ये है bridge hydrogen, तो दो प्रकार का environment में, इसका environment क्या है, बोरन बोरन, लेकिन इधर environment क्या है, इस terminal hydrogen का खाली कौन सा environment है, खाली बोरन है, तो यानि ये जो hydrogen का environment, ये hydrogen का environment से अलग है, इसलिए दो signal NMR spectroscopy से आ रहा है तो यानि डाइबरेन में दो प्रकार का hydrogen होते हैं अगर ये इथेन का structure के तरह होता तो उसके लिए डाइबरेन के लिए इथेन के structure equivalent कर लेते equivalent करके सोचते और equivalent होता भी तो हमको एक ही NMR spectroscopy का signal मिलता तो ये है terminal hydrogen ये है breezed hydrogen इसको में लिखेंगे two different signals two different signals for two different type of hydrogen for two different type of hydrogen for two different type of hydrogen obtained ठीक है और इसको लिखना का ज़रूरत नहीं है कि हाँ इथेन होता इथेन के तरह होता तो हम इसको डिसकाशन कर चुके हैं बस ये दोनों evidences है और भी बाकी सारे evidences है हम लंग क्वेशन के लिए इतले लिखेंगे तो काफी रहेगा I hope you enjoyed the class my dear friends if you have any doubts you may ask any question about this concept in our group thank you so much my dear friend keep supporting me Baba I will discuss in the next class